सीलन और फंगस लगी दिवारें, तूटा फूटा ढांचा और जरजर होता घर कुछ यही हालत है बाबरी मस्जिद विध्वन्ष में मुख आरोपी संतोर्ष दूबे के घर की जिसमें वे पिछले 30 सालों से अपने परिवार के साथ रह रहे हैं संतोर्ष दूबे का संकल्प था कि जब तक राम लला अपने महल में विराजमान नहीं होंगे तब तक वे अपना घर नहीं बनवाएंगे अब उनका यह संकल्प पूरा होने जा रहा है जब परधान मंतिन नरेंदर मोदी 22 जनवरी को राम लला के प्रान प्रतिष्ठा करेंगे उन्होंने बताया कि मुझे चार गोलियां लगी थी और मेरे साथी मेरे आखों के सामने मारे गये थे और मुझे अफसोस है हम उन्हें बचा नहीं पाए उन्होंने आगे बताया कि ततकालीन मुलायम सरकार ने भी काफी आरोप लगाये थे और कई जेलों में रखा था मुझे चार गोलियां लगी थी दो नुमबर को और मेरे साथी बाई रमेश पांडे राजेंदर धरिकार वाज़्यों गुपता ये सब मेरे ही आखों के सामने मारे गए थे अफसूस था कि हम लोग उनको बचा नहीं पाए बचाने में ही खुद भी गायल हुए ती गोलियां लगी तो ये तो दो नुमबर को एक घटना हुई थी मुलायम सरकार ने आपके पार कई आरोप भी लगाये हैं मुलायम सरकार ने बहुत आरोप लगाये बड़े मुकदमे जड़ दिये एनस से लगा कर मुझे साल भर जेल में रखा प्रदेश की कई जिलों की जेलों में ट्रांसफर किया गया दोड़ाया जाता रहा मेरी मुलाकात यहां बंद थी मुझे कोई मिल नहीं सकता था सेल में मुझे रखा गया था बड़ी प्रताडना जेली पड़ी मुलायम सिंग की सरकार ने कभी हमको चैन से बैठने नहीं दिया जब भी वो उनकी सरकार आती थी वो या उनके बेटे की जब भी सरकार आई तो मेरे उपर तमाम फरजी मुकर्द में लादे जाते रहे उन्होंने आगे बताते हुए कहा कि अब मेरा संकल्प पुरा हो गया है और ये मेरे लिए परमानन का विशे है प्रभुराम का मंदर बंढ़ा वो प्रवेश कर रहे हैं तो मेरे लिए तो यह सबसे मेरा जीवन सार्थक हुआ इस संगर्ष में सामिल होना, लड़ना, गोली खाना, खून बहना, जेल जाना, लाठी पाना यह सब मैं मानता हूँ कि प्रभु की कृपा थी, उनके काम आया, ब्यक्तिगत लोग संगर्ष में जूशते हैं मैंने तो राम के लिए राम की कृपा से माता जान की और प्रभु राम की कृपा से सब काम किया मैंने संकल्प लिया था कि जब राम लला अपने घर में बब्यमंदिर में पधारेंगे तब ही हम अपना घर बनवाएंगे नया अन्य था हम ऐसे जैसे चलता रहेगा, कोई बात नहीं है, मैं नए घर में नहीं जाएंगे लेकिन प्रभु ने कृपा कर दी उन्होंने बताया कि परधान मंत्री के उद्गाटन करने के बाद वे मुहर्ट निकाल कर अपना घर बनवाएंगे 30 को अपने घर से निकलेंगे ही से नंगे पाओं, भी बहुत से लोग सबको बुलाया जाएगा, अभी मोदी जी चले जाये, गहाटन करके चले जाये, तब हम सबको बुलाएंगे कारस्योकों को और सब के साथ जो भी लोग बचे हैं उन सब लोगों के साथ जाएंगे राम कोट की परिक्रमा करेंगे राम कोट इंडिशन्स जो राम जी का किला है राम मंदिर जो बन रहा उसके आसपास 3 किलो मीटर की आत्रा होती है एक कोस तो उसकी परिक्रमा करते हुए प्रभुक के सामने जाएंगे और अपना वो दर्शन नहीं बलकि वो सेंकल पूर्ण हुआ है तो उसके बाद हम 30 जनुरी को दर्शन के बाद फिर अपने घर का मुहुर्त निकलवा कर और घर बनाना शुरू करेंगे आपको बता दे परधानमंती नरिंदर मोदी कल यानी शनिवार को अयोध्या में अयोध्याधाम जंक्षन और नाव निर्मित एयरपोर्ट का लोकाडपन कर देश को समर्पित करेंगे